हार्दिक कर्के टीम की आल्राउंडर हार्दिक पांडिया पिता बनने वाले हैं कुछ वक्त के पहले हार्दिक पांडिया ने शोशल मेडिया के जरिए इस खुश खबरी को अपने फैंस दर पहुचाया था बहुत जल्दी पांडिया फैमली में एक लन्ले महमान की एंट्री होने वाली है हार्दिक के पतनी नताशा इस्टेन कोविक ने हाली में अपने बेबी बंब के साथ एक फोटो शेयर कर बताया है कि खुशियां रास्ते में हैं हार्दिक ने इसी साल के पहले दिन यानी एक जन्वरी को सर्वियन मॉडल नताशा इस्टेन कोविक से सगाई करके सब को चौका दिया था उन्होंने लॉकडाउन के दौरान नताशा के साथ कुछ फोटो शेयर करके अपने पिता बनने की खुशखवरी फैंस के साथ जाहिर की थी बताते भारत में कोरुना वारस की बचा से क्रिकेट और बॉलिवूट से जुड़ी गती विद्यों पर फिलहाल ब्रेक लगा हुआ है हाला कि कुछ भारतिये क्रिकेटरों ने आउट्डोर ट्रेनिंग शुरू कर दी है लेकिन अधिकांश खिलाडी घर पर परिवार के साथ वक्त भी दा रहे हैं लॉकडाउन के दौरान क्रिकेटर और वॉलिवूट सेलिब्रिटी सुशल मीडिया पर भी खास से एक्टिव रहे हैं हार्दिपांडिया और नताशा स्टेन कोविक भी सुशल मीडिया के जरीए फैंस को अपने बारे में अपडेट देते रहे हैं इसका पर ने लॉकडाउन के दौरान अपनी कई रोमांटिक फोटो और वीडियो भी शेयर किये थे अब नताशा इस टेन कोविक ने अपने बेबी बंप को फ्लॉंट करते हुए एक प्यारी फोटो शेयर की है इस फोटो को शेयर करते हुए उन्होंने हार्दिपांडिया को भी टैग किया है नताशा ने इस पोस्ट पर कैप्शन दिया है खुशियां रास्ते में है प्रेगनेंसिक के इस पिरिड में हार्दिप भी नताशा को खुशे रखने की पूरी कोशिश कर रहे है बतादे कि हार्दिपांडिया अपनी बैक इंजिरी की वज़ह से काफी वक्त तक टीम इंडिया से बहार थे उन्होंने मार्च में दक्षिन अफ्रीका के खिलाफ तीन मैचों की सिरीज के लिए वापसी की थी इस सिरीज का पहला मैच बारश की वज़ह से धुल गया था इसके बाद कोरोना वारस की वज़ह से इस सिरीज को रध कर दिया गया पांडिया को IPL 2020 से वापसी की उमीद थी लेकिन कोरोना वारस की वज़ह से इस टुन्यमेंट को आनिशिक काल के लिए इस्थगेत कर दिया गया है